And welcome to my channel. So मैं आज आपको NET J R F paper two commerce management के लिए मार्केटिंग के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पहले पढ़ा दे रही हूँ, जो कि ज़्यादा ज़रूरी होते हैं आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये NET J R F paper two commerce and management के लिए। तो आज हम पढ़ेंगे डिफरेंस बिटवीन तीन चीज़ों के डिफरेंस पढ़ेंगे, कन्वीनियंस, शॉपिंग और speciality गुड का। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं। कन्वीनियंस, शॉपिंग और speciality goods. Convenience good, convenience goods वो गुड्स होते हैं जो आपको आपके बगल में ही मिल जाते हैं, पड़ोस में ही मिल जाते हैं। shopping goods वो होते हैं जो आपको थोड़ा ज़्यादा दूर तक जाना पड़ता है। speciality goods मेनली आपको जैसे कि आईफोन का स्टोर है तो आपके घर से दूर भी हो सकता है, पास भी हो सकता है। बेसिकली ये लोगों के घर से थोड़ा दूर ही होता है। कन्वीनियंस गुड्स सस्ता होता है, चीप होता है। shopping goods थोड़ा महंगा होता है, है ना। जैसे आपकी वेडिंग ड्रेस होगी थोड़ी कॉस्टली होती है। speciality गुड बहुत महंगा होता है रे बाबा, वेरी वेरी कॉस्टली। और ये कन्वीनियंस गुड नियर बाय मिल जाता है, बाजू में मिलेगा आपको। मतलब कि आपको आटा दाल चावल लेना आपको बगल में ही मिल जाएगा, एक किलोमीटर जाओगे, आधा किलोमीटर जाओगे, दस सौ मीटर भी चलोगे तो मिल जाएगा। लेकिन shopping goods किसी किसी दुकान पे मिलता है, सेंट्रल मार्केट में मिलेगा आपको। वेडिंग ड्रेस लेनी है तो आपको आपके घर के पास नहीं मिलेगी भाई। speciality goods भाई किसी के घर के पास हो सकता है कि भाई दुकान है उतनी बड़ी, तो वो हम नहीं एक्सेप्शन बात कर रहे हैं। speciality goods बहुत महंगा होता है जैसे मैंने बताया। और speciality goods में क्या होता है, स्पेशल है ना बाबा, स्पेशल होगा तभी तो इतना महंगा, ये बहुत महंगा होता है, बहुत महंगा होता है। और आपको आपके शहर में एक दो ही दुकान ऐसी होगी जो speciality goods सेल करती होगी, जैसे बी एम डब्ल्यू की कार। चलो आगे बढ़ते हैं। ये देख लो, चित्र देख लो आप लोग, ये है हमारा कन्वीनियंस गुड, ये हमारा speciality आईफोन है ना। आजकल को सब लोगों को अरे बाबा मेरे को मांगता है तू ही तू ही आईफोन मांगता है ना, वही है आईफोन है ये। और ये चेयर है हमारा shopping goods, जैसे हम ख़रीदने जाते हैं, ड्यूरेबल होता है, ये भी ड्यूरेबल है, ये भी ड्यूरेबल है, ये तो पेरिशेबल है, वो इतना खाते हैं ना इसको ज़्यादा, पेरिश तो होना ही है इसको। दाल चावल सब्जी अगर आप नहीं खाओगे सब्जी तो वो पेरिश हो जाएगी, अगले दिन सड़ जाएगी। तो आपका कन्वीनियंस गुड ज़्यादातर पेरिशेबल होता है। कन्वीनियंस गुड का देखो एग्जाम्पल भी है यहाँ पर, दाल चावल आटा टूथपेस्ट। shopping goods क्या आते हैं, furniture, AC, clothes. Shopping goods नाम क्यों है, क्योंकि इसको ना आपको प्लान बनाना पड़ता है कि चलो आज शॉपिंग करने चलते हैं, फर्नीचर देखते हैं, दो तीन दुकान पे, चार दुकान पे जाते हैं, इसमें आप दो तीन दुकान पे जाते हो नहीं, अगर पास में है तो किसी से भी खरीद लेते हो दाल चावल। speciality goods के लिए भी प्लानिंग बनाते हैं कि चलो हमें ये ख़रीदना है, एक महीने दो महीने तीन महीने पहले से प्लानिंग होती है। जैसे एप्पल का किसी को मोबाइल ख़रीदना है, आईफोन ख़रीदना है, मनीष मल्होत्रा के क्लोथ्स ख़रीदने हैं, तो वो speciality goods होगी क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉस्टली होते हैं, ये पेरिशेबल होते हैं, जल्दी ख़राब हो जाते हैं, आटा दाल चावल सब्जी वगैरह। ये ड्यूरेबल होते हैं, कपड़े तो चलते हैं ना, आईफोन भी आपका चलता है बहुत देर तक। अब किसी को एक महीने में चेंज करना है, एक दिन में चेंज करना है, अमीर लोग हैं, क्लोथ्स एक दिन में पेरिश हो जाते हैं करीना कपूर वगैरह के, क्योंकि अगली बार वो लोग पहनते नहीं हैं, तो उनकी बात अलग है। डिफरेंस बिटवीन अब consumer goods और industrial goods पढ़ लेते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये सेकंड डिफरेंस है। consumer goods क्या होता है, सीधा हम लोग कंज्यूम करते हैं, जैसे ब्रेड लेते हैं सीधा हम लोग कंज्यूम कर लेते हैं। अब जो मोबाइल बनाने वाली कंपनी है वो क्या हो गई, industrial goods वो ख़रीदती है, वो मोबाइल के पार्ट्स वगैरह ख़रीदती है, उनको असेंबल करती है, तो वो डायरेक्ट consumer नहीं होंगे क्योंकि वो तो डायरेक्ट उनको बेचना किसको है, हम लोग को बेचेंगे, तो वो तो बनाते हैं, उसको बनाने का काम असेंबलिंग वगैरह काम करते हैं, तो वो डायरेक्ट consumer नहीं है, वो बेसिकली इंडस्ट्रियलिस्ट है, कोई प्रोड्यूसर है, मैन्युफैक्चरर है। हम इसकी डायरेक्ट डिमांड करते हैं, इसकी इनडायरेक्ट डिमांड होती है, डिराइव डिमांड, क्योंकि हमने कोई जो मान लीजिए मशीनरी ख़रीदी है, फिर मोबाइल के कुछ पार्ट्स ख़रीदे हैं, उसको असेंबल करके लगाएंगे, तो हम बेसिकली उन पार्ट्स का इसलिए डिमांड कर रहे हैं क्योंकि हमको मोबाइल बनाना है, तो हम डायरेक्टली तो उसका डिमांड नहीं कर रहे हैं, डिराइव है उससे, उसके पार्ट से हम लोग मोबाइल का ही डिमांड डिराइव कर रहे हैं। होप आपको ये दोनों डिफरेंस समझ में आए होंगे, consumer goods, industrial goods और shopping goods, convenience goods and speciality good. कोई भी डाउट है ask me in the comment section. Till then bye, have a nice day ahead.